हाई दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर आज के इस वीडियो पर मैं आज आप लोगों को कायम चूर्ण के बारे में बताने वाला हूँ कायम चूर्ण एक तरह का पावडार है और इसमें बहुत सरी जड़ी बुटियों का मिस्रन होता है ऐसे लोग जिनको मल तियाग्न में परिशानी होती है कब्ज, गयस, एसीडिटी जिन भी लोगों को ऐसी परिशानी होती है वह लोग कायम चूर्ण का पर्योग करते हैं कायम चुर्ण के अनेक फाइदे हैं जिसमें कि आप लोग इसका इस्तेमाल करके लाव उठा सकते हैं जैसे कि कायम चुर्ण पुरानी कब्ज, ACTT, सरदर्द, आखों का जलना, हाथ पेरों में जलन, तोचा रोग, छाती में जलन और पीत विकारों के लिए कायम चुर्ण अजबी महसुस होता है, अगर बात किया जाए कायम चुर्ण डोज के बारे में तो आपको जो है इसे एक चमच से लेकर के दो चमच तक इसे आप ले सकते हैं, डिपेंड करता है आपको प्रवलम के अनुसर अगर आपको ज्यादा प्रवलम है तो आप कायम चुर्ण को दो चमच ले सकते हैं, यही पर अगर आपको प्रवलम कम है या पिर अगर आप पहली बार यूश कर रहे हैं तो आप इसे एक चमच लिजे या फिर उससे भी कम लेकर आप इसे पहली बार ट्राइ कर सकते हैं कायम चुर्ण बच्चों को इस्तेमाल करने के लिए नहीं देना है और नहीं प्रेगनेंसी लेडी कोई से इस्तेमाल करने के लिए देना है अगर बात किया जाए कायम चुर्ण के फर्मूला के बारे में कॉम्पोजिशन के बारे में या कायम चुर्ण जो है किन किन इंग्रेडियन से मिलकर के बना है तो इसमें देखा जाए तो सेना का पत्ता सेना लिप्स इसमें परमुक पाया जाता है सबसे ज्यादा जिनका काम होता है कबज को खतम करना इसके अलावा ब्लेक सॉल्ट अजवाइन ये सबसे मिलकर गई से बनाया जाता है